हाई दोस्तो आपका फिर्स एक और ने ब्लोग में स्वागत है तो दोस्तो मैं बहुत वीडियो अपलोड कर रहा हूँ लेकिन एक भी ब्लोग में आप लोगों को यह नहीं बता रहा हूँ कि आखिर कौन-कौन सा बीज हम लगा रहे हैं तो हमने यह डिसाइड किया कि आज कि इस ब्लोग में हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि हमारे पास कितना टाइप्स के बीज है यानि कि कौन-कौन सा बीज हैं किस तरह के फसल के बीज हम लोगों के पास है तो ब्लोग के साथ कंटिनियो बने रही है तो चले फिर आप लोगों को बीज दिखाते हैं कि कौन-कौन सा बीज हमारे पास है और हम लगाने वाले है तो आप लोग देख सकते हैं कि हमारे पास दो पलास्टिक में बीज का पैकेट है और इसके अंदर में बहुत सारा पैकेट है तो चले एक एक करके सभी पैकेट दिखाते हैं कि कौन-कौन सा पैकेट है हमारे पास यहाला कौन सा है चले देखते हैं और यहाँ पर देखिए क्या लिखा है अंकुरहरी लोबिया तो दोस्तो इसको द्यात में बोलते हैं घंगरा त्याती भासा में इसको घंगरा बोला जाता है यह बोधी या घंगरा इसी तरह कुछ होगा हमें भी उतना नहीं पता है फस्ट टैम खेती कर रहे है ना तो दिकत हो रहा है थोड़ा सच चलिए इसको साइड कर देते है और य यह नेनुआ है दोस्तों ये नेनुआ का भी चले बहुत बढ़ने अ Qo** इस यह मरे मस्ट कर्डाक्त है यह स्को भी कर देते हैं साइड कि उसके बाद यह देख यह यह करेलाrendre एकदम यह मस्ट करेला का इसका तो इसको भी कर देते हैं सुभो 1966 क्या बात है यह 1966 का ब्रेंड लग रहा है दोस्तों इतना पुराना ब्रेंड लेकिन काफी दमदार है इसको भी कर देते हैं साइड और यह देखिए यह यह लोकी है बहुत बड़ी है चलिए और यह अला प्लास्टिक में भी चलिए देखते हैं किसके अंदर में क्या क्या है चलिए यह देखिए क्या बात है अनुसका ब्रेंड का इसको भी कर देते हैं साइड चलिए वाह और यह तो खीरा का है इसको हमने लगाया है तो बीज जो है बच गया इतना साइड लेकिन बचेगा नहीं इसको कही न कहीं तो लगा ही देंगे पांडे सीड्स कुकुमबर सीतल वीवाम है कुकुमबर सीतल पंडे वीज क्या बात है चले इसको भी कर देते हैं तरफ साइड देखिए यहाँ पर तरह तरह के विबिन परकार के एकदम इधर खीरा है इधर करेला है इधर भी करेला है लोकी करेला और इसको घंगरा आना बोधी क्या बोलते है चलिए लगाने के बाद ही पता चलेगा फोटो में तो छुड़िए इस अब नेनुआ है और इधर रहे इविक करेला पैकेट है वाँ पांडे सीट्स क्या बात है मस्त देखने में तो काफी मस्त लग रहा है लेकिन फसल अच्छा से होगा तब तो कोई बात ने जब तक है भरोसा तब तक है दुनिया और इसके अंदर में बहुत सारा बीज है जो गीर गया है लब पैकेट से वो तर्बूज का बीज है दोस्तो हमने कागच में रखा था बट गीर गया है लेकिन कोई बात नहीं प्लास्टिक के अंदर में है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो हमने आप लोगों को बारी के सेके करके सभी पैकेट दिखाया कि हमारे पास कौन-कौन साब बीजे फसल लगाने के लिए तो उमिद करते हैं कि आप लोगों को ये छोटा सा ब्लोग पसंद आया होगा तो दोस्तो आज की इस छोटे से ब्लोग को वहीं पर इंड करते हैं उम्मिद आज के लिए इतना मिलते हैं जल दिने इस्ट ब्लोग में तब तक के लिए प्यारा साथ जे हिंद जे भारत